ये फर्टिलाइजर आपके डबल चांदनी फ्लावर प्लांट को फूलों से भर देगा। ये है वो फर्टिलाइजर मैं यूज करता हूँ। काइंडली आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा, तब जाके आप लोगों को पूरा नॉलेज हो पाएगा।
दोस्तों
आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा डबल चांदनी फ्लावर प्लांट की केयर आप लोग कैसे करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर आप लोगों को डबल चांदनी फ्लावर प्लांट से कैसे मिल सकता है, मैं कैसे ज़्यादा से ज़्यादा flower double Chandni flower plant से लेता हूँ। एक ही वीडियो में मैं सब कुछ शेयर करूंगा। ये देखिए जो फ्लावर खिले हैं, नॉन स्टॉप फ्लावर खिलते हैं मेरे फ्लावर प्लांट में, देखिए ह्यूज क्वांटिटी में और बहुत ही बड़े बड़े फ्लावर खिलते हैं। सभी जगह पर आप लोगों को फ्लावर और बर्ड्स देखने को मिलेंगे। ये देखिए और भी दिखाते हैं, पहले मैं दिखा लेता हूँ और इसके बाद मैं आप लोगों को इसका जो केयर की टिप्स है वो टिप्स मैं आप लोगों को शेयर करता हूँ। ये देखिए सभी जगह पर कहीं अगर फ्लावर नहीं है तो बर्ड्स आ रहे हैं। ये देखिए सभी जगह पर, ये देखिए न्यू न्यू बर्ड्स आते जा रहा है, ये देखिए न्यू न्यू बर्ड्स आ रहा है। तो ऐसे करके मेरे फ्लावर प्लांट में हमेशा फ्लावर खिलते रहते हैं और नॉन स्टॉप फ्लावर खिलते रहते हैं। मैं फर्टिलाइजर क्या देता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर मैं कैसे लेता हूँ और मेरे फ्लावर प्लांट इतने ज़्यादा हेल्दी कैसे है, सब कुछ मैं वीडियो में आप लोगों को शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं बात करूँगा, अभी आपकी फ्लावर प्लांट में बर्ड्स आ रहा है, बर्ड्स अगर नहीं आ रहा है तो हो सकते हैं न्यू ब्रांचेस आ रहा है ऐसे करके, तो आपको ये सब प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सब प्रोटेक्ट करने के लिए आप लोगों को इमिडाक्लोप्रिड यानी कि कॉन्फिडोर और नहीं तो टाटा मिडा, इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल 1 एम एल एक लीटर पानी में मिला के हफ्ते में एक बार हमको स्प्रे करना है। फंजीसाइड रिडोमिल गोल्ड 2 ग्राम एक लीटर पानी में मिला के हमको 15 दिन अंतर से एक बार स्प्रे करना है, इससे ज़्यादा स्प्रे करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये फ्लावर प्लांट में अभी नॉन स्टॉप फ्लावर खिल रहे हैं और खिलने वाले हैं, खिलेंगे भी। तो हम क्या करेंगे, इसमें मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट जरूर स्प्रे करेंगे। आपके पास कोई भी एक अच्छा मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट होना चाहिए, जैसे कि मैं यूज करता हूँ उत्कर्ष कम्बी टू, अच्छा रिजल्ट है। एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू अच्छा रिजल्ट है। रेक्सोलिन सी एक्स के अच्छा रिजल्ट है। ये सब आपके पास अगर होगा आप लोग यूज करें। रेक्सोलिन सी एक्स के का डोज है 1 ग्राम पर लीटर वाटर। एम्पॉक्सिलिन कम्बी टू और उत्कर्ष कम्बी टू का डोज सेम है, 1.5 ग्राम पर लीटर वाटर या 2 ग्राम पर लीटर वाटर यूज कर सकते हो। हफ्ते में एक बार स्प्रे करना है।
और अभी भी आप लोग कोई भी ऑर्गेनिक फीडिंग इसकी पॉट में ना दे, इसकी सॉइल में ना दे। जिस टाइम ऑर्गेनिक फीडिंग देने का टाइम आएगा मैं आप लोगों को वीडियो देके अपडेट दे दूंगा। अभी आप लोगों को केमिकल फीडिंग ही देना है। चलिए मैं फर्टिलाइजर क्या देता हूँ आप लोगों को दिखा देता हूँ। मेरे ये जो पॉट है, पॉट साइज 12 इंच है। 12 इंच की एक पॉट में मैं जो फर्टिलाइजर देता हूँ ये है डीएपी। देखिए मैं 20 ग्रैनुल्स, ये देखिए 20 granules DAP at a time देता हूँ। ऐसे करके चारों साइड में 20 ग्रैनुल्स डीएपी बिखेर देते हैं। डीएपी हम 15 दिन में एक बार देते हैं। और एक बात है दोस्तों, बहुत दोस्तों ने हमसे कमेंट्स करके पूछा है कि सर आपके पास डबल चांदनी खुशबूदार फ्लावर प्लांट है क्या, क्योंकि इससे पहले मैंने कटिंग से ग्रो किया था और आप लोगों को मैंने वीडियो भी शेयर किया था। मेरे पास एक प्लांट सिर्फ बचा है, वो प्लांट मैं खुद ग्रो करूंगा, रिपोर्टिंग करेंगे, मेरे पास रखेंगे। बाकी प्लांट मैंने सब इधर उधर दे दिए हैं। काइंडली आप लोग अगर वीडियो देख रहे हैं तो इसके बाद कमेंट्स पासेस ना करें। फरवरी मंथ में मैं फिर से pruning करूंगा, उस टाइम फिर से मैं कुछ प्लांट ग्रो करूंगा। इसके बाद जैसे कि नेक्स्ट समर सीजन में आप लोग अगर बोलेंगे, समर के बाद रेनी सीजन में आप, आप लोग अगर बोलेंगे तो आप लोगों को मिल सकता है। मैं काफ़ी लंबे समय तक मेरे पास फ्लावर प्लांट रखा और इसके बाद हमने गिफ्ट कर दिए हैं। इसके साथ साथ हम क्या देते हैं, देखिए 12 इंच की पॉट है, वृक्षदार प्लांट है, तो इसको मैग्नीशियम सल्फेट हम एट ए टाइम 5 ग्राम देते हैं, यानी कि एक चम्मच। ये 5 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है क्योंकि इसकी वजन थोड़ा सा ज़्यादा रहते हैं, तो इतना मैग्नीशियम सल्फेट हम एट ए टाइम देते हैं। सबसे पहले मैंने 15 से लेके 20 ग्रैनुल्स डीएपी दिए हैं। 20 ग्रैनुल्स डीएपी के अंदर नाइट्रोजन है और साथ में फास्फोरस है। और इसके बाद हमने मैग्नीशियम सल्फेट दिए हैं। मैग्नीशियम सल्फेट के अंदर मैग्नीशियम और सल्फर होता है। डीएपी के अंदर जो नाइट्रोजन होता है, नाइट्रोजन हमारे फ्लावर प्लांट को बहुत ज़्यादा बूस्टिंग करते हैं, इसका ग्रोथ बढ़ाने के लिए प्रमोट करते हैं। फास्फोरस नीचे की जो जड़ है, रूट है, रूट डेवलपमेंट को, रूट सिस्टम को डेवलप करते हैं और ऊपर की ब्रांच को भी मजबूती प्रदान करते हैं। इसके साथ साथ हमको जो मेन चीज़ देना है जिससे कि आपकी फ्लावर प्लांट बिल्कुल फूलों से भर जाते हैं, या मेरे फ्लावर प्लांट फूलों से भर गए हैं, वो है देखिए सीक्रेट फर्टिलाइजर। ये फर्टिलाइजर हम देंगे एट ए टाइम 2 ग्राम, हफ्ते में 2 ग्राम देते हैं। 2 ग्राम देने का रीज़न ये है, हमारी फ्लावर प्लांट कुछ बड़े हैं, तने भी बहुत ज़्यादा मोटे हैं। ये देखिए, ये है एनपीके जीरो जीरो पचास, एनपीके जीरो जीरो पचास, यानी कि पोटाशियम सल्फेट 1 ग्राम हो गया और 1 ग्राम, ये देखिए और 1 ग्राम। और ये फर्टिलाइजर हम सॉइल के ऊपर देके ऐसे हम सॉइल के ऊपर देखते हैं और इसके बाद हम पानी डाल देते हैं।
और एक बात मैं कहना चाहूँगा, देखिए बारिश के कारण बहुत सारे रूट्स ऊपर आ चुके हैं, तो इसमें मैं कुछ मिट्टी भी डाल दूंगा आज। अभी आप लोगों को दिखा देता हूँ, कुछ सॉइल हम इसमें डाल देंगे। जो सॉइल डालेंगे उसका रेशियो होगा एक पार्ट सैंड, एक पार्ट सॉइल और एक पार्ट कंपोस्ट। ये हमने कुछ सॉइल डाल दिए हैं। जो रूट्स बाहर आ गए थे ये रूट्स को हमने कवर कर दिए हैं बस, और फर्टिलाइजर नीचे है। इसके बाद हम पानी डालेंगे, बहुत अच्छे से पानी डालेंगे। फर्टिलाइजर देने के बाद आप लोगों को बहुत ही अच्छा से पानी डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप अगर अच्छा से पानी नहीं डालेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट स्ट्रेस में आ सकते हैं, इसके पत्ते झुलस सकते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा। मैंने एक लीटर पानी डाले हैं और एक लीटर पानी लेके हम डाल देंगे। ये देखिए, इट मीन्स पूरा पॉट हम भर देंगे। इतनी पानी डालने के लिए आपके पॉट की मीडिया बहुत अच्छा होना चाहिए है। अगर मीडिया अच्छा नहीं है तो ये जो पानी है पानी होल्ड करके रखेगा और आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। लेकिन मेरे पॉट की मीडिया इतने अच्छे हैं कि थोड़ी देर में ही जितनी भी एक्स्ट्रा वाटर है पूरे वाटर नीचे से पास आउट हो जाएगा। इसके बाद और क्या फर्टिलाइजर हम देते हैं, ये फ्लावर प्लांट की ग्रोथ को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए मैं कैल्शियम नाइट्रेट हफ्ते में एक बार देता हूँ। जिस दिन मैं कैल्शियम नाइट्रेट देता हूँ उस दिन मैं और कोई भी फर्टिलाइजर नहीं देते हैं। लेकिन एनपीके जीरो जीरो पचास यानी कि पोटेशियम सल्फेट हफ्ते में एक बार दो ग्राम देते हैं। आपके पास छोटे प्लांट होंगे तो एक ग्राम देंगे और प्लांट के अनुसार ही आपको देना है। डीएपी दो हफ्ते में एक बार यानी कि पंद्रह दिन अंतर से डीएपी एक बार देंगे। मैग्नीशियम सल्फेट हफ्ते में एक बार। पर ऐसे करके मैं केयर करता हूँ। आप लोग भी ऐसे करके केयर करें, आप लोगों को भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.